इस क्वेश्चन में हमें दे रखा है कि एथेन, इसका हमें आणविक सूत्र भी दे रखा है सी टू एच सिक्स में सहसंयोजक आबंध हैं। हमें इसमें बताना है कि इसमें सहसंयोजक आबंध कितने होंगे और यहाँ पर हमें चार ऑप्शन दे रखे हैं। इन्हीं ऑप्शन में से बताना है कि हमारा कौन सा वाला ऑप्शन सही होगा। और ये क्वेश्चन हमारा 2024 के एग्जाम में आ भी चुका है, ठीक है। तो आप इस क्वेश्चन का आंसर तभी बता पाएंगे जब आपको पता होगा कि सहसंयोजक आबंध होते क्या है हमारे, ठीक है। तभी आप बता पाएंगे कि हमारे एथेन में सहसंयोजक आबंध कितने होंगे। तो इसके लिए पहले मैं आपको बता देता हूं कि हमारे सहसंयोजक आबंध होते क्या हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, जिससे क्या है मैं जब भी इसी तरीके के और भी मोस्ट इंपॉर्टेंट बहुविकल्पीय क्वेश्चन के ऊपर वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके, ठीक है। तो अब हम आगे देखते हैं इस वीडियो में कि सहसंयोजक आबंध होते क्या हैं। हेडिंग आपको यहाँ पर दिख रही होगी सहसंयोजक आबंध, जिसको हम बोलते हैं कोवैलेंट बॉन्ड, कि ये हमारे होते क्या हैं। तो इसकी मैं पहले आपको परिभाषा समझा देता हूँ कि जो हमारे सहसंयोजक आबंध होते हैं वो हमारे रासायनिक आबंध होते हैं। इसमें दो परमाणुओं के बीच इलेक्ट्रॉनों के जोड़े साझा किए जाते हैं और इसे हम आणविक बंधन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। या तो वो हमसे क्वेश्चन में सहसंयोजक आबंध करके पूछ सकता है या वो हमसे पूछ सकता है आणविक बंधन करके, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको एग्जांपल से समझा देता हूँ कि ऊपर हमें परिभाषा में क्या बताया गया है। तो यहाँ पर जो हमारे पास मीथेन है जिसका फॉर्मूला होता है सी एच फोर, तो हमें इसमें बताना है कि सहसंयोजक आबंध हमारे होते क्या है। तो पहले हम इसका इस तरीके से डायग्राम बना लेंगे, उसके बाद में यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हुई है उसको हमने आबंध के द्वारा दर्शाया है, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया एक तरीके का आबंध। अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो सी के चारों ओर हमारे क्या है हाइड्रोजन है, तो वहां पर हम देखेंगे तो हमारे पास कितने आबंध बन रहे हैं, इसे बोलते हैं हम आबंध। अगर हम सी के चारों ओर देखेंगे तो वहां पर कितने आबंध है हमारे चार, यानी कि मीथेन में सहसंयोजक आबंधों की संख्या कितनी हो जाएगी यहाँ पर चार, ठीक है। तो आप बस इसको ध्यान रखना, इसका मतलब क्या है कि दो परमाणुओं के बीच इलेक्ट्रॉनों के जोड़े क्या हुए हैं साझा हुए हैं, ठीक है। तो अब तो आपको समझ में आ गया होगा कि हमारे सहसंयोजक आबंध होते ही क्या हैं। अब चलते हैं हम मेन क्वेश्चन की ओर। तो क्वेश्चन था हमारा एथेन जिसका फॉर्मूला होता है सी टू एच सिक्स। तो इसमें हमें बताना है कि सहसंयोजक आबंध कितने होंगे। तो इसके लिए पहले हम यहाँ पर डायग्राम बना लेंगे जो कि आपको सामने दिख ही रहा होगा। अब जैसे मैंने आपको बताया था वैसे ही यहाँ पर हम आबंधों को गिन लेंगे कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन के कितने जोड़े साझा हुए हैं, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर देखेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, यानी कि एथेन में सहसंयोजक आबंधों की संख्या कितनी हो जाएगी हमारे पास? सात। और आपको समझाने के लिए मैंने यहाँ पर लिख भी रखा है कि इसमें जो हमारे छह आबंध बन रहे हैं वो हमारे कार्बन और हाइड्रोजन के बीच बन रहे हैं, और एक आबंध जो बन रहा है वो हमारा कार्बन कार्बन के बीच में बन रहा है, ठीक है, जो कि आपको यहाँ पर दिख भी रहा होगा, ठीक है। बाकी सारे हाइड्रोजन कार्बन के मध्य बन रहे हैं। तो आप चाहें तो एग्जाम में डायग्राम भी बना के आ सकते हैं, वरना आप यहाँ पर खाली उत्तर लिखकर आ जाना कि एथेन में सात सहसंयोजक आबंध है, ठीक है। डायग्राम बना करके आ जाएंगे तो आपका जो आंसर है वो और ज्यादा क्लियर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं कि ये क्वेश्चन आपको पूरा का पूरा समझ में आ गया होगा, और जहां पर आपको समझ में ना आया हो वहां पर आप कमेंट कर कर पूछ लेना, मैं वहां पर आपको समझा दूंगा। और अगर आपको मैथ के भी एक नंबर वाले, दो नंबर वाले या फिर चार या पाँच नंबर वाले क्वेश्चंस देखने हो तो मैंने इसके ऊपर एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बना रखी है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप देख लेना और उस प्लेलिस्ट को आप अपने दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना।